Hello YouTube family, welcome to Brilliant's IELTS. अगर आप भी ielts का पेपर देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ speaking का नया cue card जो कि सितंबर से दिसंबर 2022 के बीच में बच्चों को आ सकता है। तो वीडियो को स्किप मत करना एंड पूरी वीडियो एंड तक देखना, क्योंकि इसमें फॉलोअप्स क्वेश्चंस भी हैं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे आइडियाज़ को जनरेट करने के लिए। सो एडवांस लेवल के स्ट्रक्चर्स भी हैं, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं start. Describe an English class or lesson that you enjoyed. What was taught in class? When did you take the class? Where it was? What did the teacher do that made you enjoy it? So this is the speaking cue card. It's a first speaking cue card and, uh, it means कि speaking class के बारे में बताना है या फिर किसी लेसन के बारे में बताना है जो आपने enjoy करा। तो, uh, पहला जो क्वेश्चन है उसमें कहा है कि क्या सिखाया गया था क्लास में, what was taught in class, क्या सिखाया गया था। When did you take the class, आपने क्लास वो कब ली थी। वेयर it was, और वो कहाँ थी। What did the teacher do that made you enjoy, teacher ने ऐसा क्या करा जिस चीज़ को आपने बहुत ज़्यादा इंजॉय करा। So let's discuss it. Well, there is no doubt that English is an international language. इसमें कोई शक नहीं है कि इंटरनेशनल लैंग्वेज है इंग्लिश। इंग्लिश प्लेज क्रूशल या फिर इम्पॉर्टेंट भी बोल सकते हैं, crucial role in everyone's life in this contemporary era. Now here contemporary era is used, it means कि आधुनिक युग में, इस आधुनिक युग में इंग्लिश का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है हमारी ज़िंदगी में, हर एक की ज़िंदगी में। To be honest, I have enjoyed many English lectures और क्लासेस इन माई लाइफ। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे लेसन्स जो हैं इंजॉय करे हैं। Here I would like to speak about an English class और लेसन that I enjoyed. तो यहाँ क्लास बोलें या फिर लेसन बोलें, कुछ भी बोल सकते हैं। तो मैं आज बोलने जा रहा हूँ एक क्लास के बारे में जिसको मैंने बहुत ज़्यादा इंजॉय करा। I vividly remember I was in sixth class, मैं सिक्स क्लास में था, and our school coordinator arranged a special English lecture या फिर क्लास। सो मैं सिक्स क्लास में था और मेरे स्कूल ने, अ, वहाँ पे जो कोऑर्डिनेटर थे उन्होंने अरेंज करा एक लेक्चर इंग्लिश का। एन एंथुजियास्ट या फिर लर्नर बोल सकते हैं। एंथुजियास्ट वो होता है जो बड़ा उत्साहित होता है, जो हर एक चीज़ को बड़े, अ, उत्साह के साथ करता है। तो बीइंग एन एंथुजियास्ट मतलब मैं उस तरह का, अ, पर्सन हूँ।
I was pretty excited to attend the class. मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था। प्रिटी एक्साइटेड होना मतलब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होना, क्लास क्लास को या लेक्चर को अटेंड करने के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था। Moreover this lecture was presented by Mrs Bhalla. ये लेक्चर जो था ये मिसेस भल्ला द्वारा दिया गया। It was about English literature और ये इंग्लिश लिटरेचर के बारे में था। The class was organised at seminar hall of my school. ये जो क्लास लगी ये सेमिनार हॉल में थी। Honestly speaking Mrs Bhalla started her lecture with one fairy tale. जो मिसेस भल्ला थी उन्होंने जो अपना लेक्चर शुरू करा वो शुरू करा एक फेरी टेल के साथ। That means कि जो क्लास शुरू करी वो एक फेरी टेल के साथ शुरू करी। It means कि परियों की कहानी थी कोई, उसके साथ स्टार्ट करी। यहाँ पे बता सकते हैं कौन सी थी, सिंड्रेला की स्टोरी थी, कुछ भी आप बता सकते हैं, ये फेरी टेल थी। Afterwards she gave an amazing lecture about the learning of international language. फिर उसके बाद उन्होंने एक बहुत अच्छा लेक्चर दिया जिसमें बताया गया कि इंटरनेशनल लैंग्वेज को कैसे सीखा जा सकता है। One of his advice, sorry, one of her advice I still remember that a good speaker is a good listener. उसकी एक एडवाइस थी जो मुझे अभी भी याद है, वो थी कि अच्छा सुनने वाला जो सुनता रहता है वो बहुत अच्छा बोलता है। तो ये जो एडवाइस थी वो मुझे अभी भी याद है। She is not, she not only explained grammar but vocabulary also. उसने ग्रामर भी एक्सप्लेन, ना सिर्फ ग्रामर एक्सप्लेन करी बट वोकेबलरी भी एक्सप्लेन करी। अपार्ट फ्रॉम दिस, इसके अलावा मिसेस भल्ला और Bhalla ma'am communication skills were excellent. Ma'am के स्किल बहुत अच्छे थे, कम्युनिकेशन स्किल्स। अब कम्युनिकेशन स्किल्स क्या होते हैं, बातचीत करने का तरीका, वो बहुत अच्छा था। बिसाइड दिस, इसके अलावा she use to crack joke in between her lecture. So वो जोक्स भी क्रैक कर रहे थे, मतलब कि मजाक कर रहे थे बीच में। That was like cherry on the cake. वो एक आ, मतलब कुछ अच्छा था, उसके ऊपर कुछ और अच्छा हो गया। So cherry on the cake idiom है, यूज़ कर सकते हैं। That time everyone enjoyed her class. Rather than feeling bored everyone enjoyed the class. तो इनमें से आप कुछ भी बोल सकते हैं, या तो आप ये जो मैंने ब्रैकेट में लिखा है ये सिंपल है, बोलना है ऐसे बोल सकते हैं कि एवरीवन ने इंजॉय करा क्लास को, या फिर आप रादर देन यूज़ करेंगे, एडवांस लेवल का स्ट्रक्चर आप यूज़ कर सकते हैं। Rather than feeling bored, bore होने की बजाय हर एक ने क्लास को बहुत ज़्यादा इंजॉय करा। Because she narrated stories as well, क्योंकि उसने स्टोरीज़ भी सुनाई साथ के साथ। Although it was two hour class, चाहे ये दो घंटे की क्लास थी, आई एन्जॉयड अ लॉट, मैंने बहुत इन्जॉय करा। And after this lecture I got desired grades in English exam. और इसको अटेंड करने के बाद मेरे बहुत अच्छे ग्रेड्स आए, that means कि इंग्लिश में बहुत अच्छे मार्क्स आए। So this was the lesson that I enjoyed a lot, और ये वो लेसन था जिसे मैंने बहुत इंजॉय करा। So this is the cue card. Now let's discuss the follow-ups question as well. Here comes the first question.
What are the benefits of learning foreign language? Foreign language को सीखने का क्या फ़ायदा होता है? Well, there are plethora of advantages of learning a foreign language. किसी और लैंग्वेज को सीखने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। Firstly, learning foreign language not only improves confidence level but also opens the doors of many more opportunities in all sectors. सबसे पहले तो ये फ़ायदा होता है कि कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है आपका, एंड दूसरा ये होता है कि आपको बहुत सारे मौके मिल जाते हैं सक्सेस हासिल करने के किसी भी सेक्टर में। Likewise learning English foreign language help students और pupils to to pursue higher education in any foreign country. So यहाँ पे एग्जांपल दिया है कि अगर आपको फॉरेन लैंग्वेज आती है, इंग्लिश इंटरनेशनल लैंग्वेज है, अगर वो आती है तो कोई भी स्टूडेंट कहीं पर जाके भी किसी भी देश में पढ़ सकता है। तो ये यहाँ पे एग्जाम्पल दे दी है। अपार्ट फ्रॉम this, इसके अलावा foreign language increase knowledge, foreign language जो है वो नॉलेज बढ़ाती है, as well as success in life, और ज़िंदगी में सक्सेस भी लेके आती है। Okay, the another question is what are the benefits of being a foreign language teacher? Foreign language teacher होने के क्या फ़ायदे हैं? Honestly speaking, there are many benefits of being a foreign language teacher. So foreign language teacher होने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। Firstly, it improves person's knowledge. ये जो है पर्सन की नॉलेज को बढ़ाता है। Secondly, teaching profession gives a chance to teacher to help students. दूसरा, एक टीचर को मौका मिलता है स्टूडेंट्स की मदद करने का। Moreover, if a person teaches foreign language, he or she is paid well. उसको बहुत अच्छे से सैलरी मिलती है। So teaching foreign language like English, French bring name and fame. इसलिए ये जो लैंग्वेजेस हैं, फॉरेन लैंग्वेजेस लाइक फ्रेंच है, इंग्लिश है, इससे नेम और फेम that means कि बहुत ज़्यादा फेमस हो जाते हैं अगर आप इस इन लैंग्वेजेस को पढ़ाते हैं। People feel that a person is more educated and reputed in society. और लोगों को लगता है कि पर्सन जो है बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा है और उसका बहुत ज़्यादा सम्मान होता है सोसाइटी में। Another question is, will computer replace foreign language teacher? क्या कंप्यूटर फॉरेन लैंग्वेज टीचर को रिप्लेस कर देगा? So the answer is, although there are many benefits of technology in this technical era. So यहाँ पे मैनी की जगह पे प्लेथेरा ऑफ भी यूज़ कर सकते हैं, न्यूमरस भी यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत सारे फ़ायदे हैं टेक्नोलॉजी के साथ टेक्निकल एरा में। Yet computer will not replace foreign language teacher. फिर भी कंप्यूटर जो है वो रिप्लेस नहीं करेगा टीचर को। There are many reasons behind it. इसके पीछे बहुत सारे कारण हैं। Firstly, everyone here is not tech savvy. हर कोई जो पर्सन है वो टेक सेवी नहीं है। अब टेक सेवी कौन होते हैं? जिनको टेक्नोलॉजी का बारे में पता होता है। तो हर कोई यहाँ पर टेक्नोलॉजी को नहीं जानता। So to teach them teacher is required. तो उनको पढ़ाने के लिए टीचर की ज़रूरत होती है। अपार्ट फ्रॉम this, इसके अलावा there are many languages which are not converted by computer in its own language. तो बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं जिनको कंप्यूटर अपने ट्रांसलेट नहीं कर पाता, तो इस therefore computer will not replace language teacher. So इसलिए कंप्यूटर जो है वो लैंग्वेज टीचर को रिप्लेस नहीं कर करेगा। Another question is, is grammar the most difficult part about learning a foreign language? क्या ग्रामर बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होती है फॉरेन लैंग्वेज में को सीखने में? Frankly speaking I don't think so. मुझे नहीं लगता कि ऐसा होता है। Grammar is very much difficult because grammar has rules and regulations. So मुझे नहीं लगता कि ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, बट uh, इसमें क्या है, बहुत ज़्यादा रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं and we just need to understand. हमें सिर्फ उसको समझने की ज़रूरत होती है। वंस वी अंडरस्टूड, एक बार हमें समझ आ जाते हैं, then we can speak language confidently. हम पूरे कॉन्फिडेंस के साथ लैंग्वेज को बोल सकते हैं एंड फ्लुएंटली उसको बोल सकते हैं। However pronunciation can be tricky. पर जो प्रोनाउंसिएशन है दैट मीन्स कि लैंग्वेज को बोलने का तरीका वो ट्रिकी हो सकता है। And the last question is, do you think grammar is important in learning language? Language को सीखने के लिए ग्रामर ज़रूरी है? यस डेफिनेटली मैम। अगर मैम होगी मैम बोलेंगे, सर है तो सर बोलेंगे। तो येस डेफिनेटली, जी हाँ, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Grammar is the soul of language. Grammar जो है किसी लैंग्वेज की एक आत्मा है। तो soul of language that means कि उसकी आत्मा है, उसके बिना लैंग्वेज आप सीख ही नहीं सकते ग्रामर के बिना। We can not frame sentences without grammar. हम लोग सेंटेंस भी नहीं बना सकते ग्रामर के बिना। So if the grammar is wrong, अगर ग्रामर गलत होएगी, the sentence meaning would change, उसका मतलब चेंज हो जाएगा सेंटेंस का। Thus it is good idea to learn a language. So बहुत इम्पॉर्टेंट uh, है कि किसी लैंग्वेज को सीखना या फिर किसी लैंग्वेज की ग्रामर को सीखना। So first we need to learn grammar. So किसी लैंग्वेज को सीखने के लिए पहले हमें ग्रामर को सीखना uh, हम ज़रूरत है, सीखना पड़ेगा। So guys these are the follow-ups question. Video पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करना, फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.